Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूं class 11 की जो आपकी इलेक्टिव बुक है Woven Words, उसकी पोम नंबर 10 जिसका नाम है Felling of the Banyan Trees. आज कवर करूंगी इस पोम की मैं summary and understanding the poem के अंदर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एंड आंसर्स। अगर आपने मेरे इस Video का एक्सप्लेनेटरी Video नहीं देखा है तो जल्दी से जाइए और देख के आइए, क्योंकि वो भी मैंने आपके लिए रेडी करके रिलीज कर दिया है। So let's begin with the summary of the poem. The poem Felling of the Banyan Tree by Dilip Chitre is about the cutting down of the ancient banyan tree that stood in the yard or the garden in the poet's ancestral house when he was a small boy. तो ये जो पोम है जिसका नाम है Felling of the Banyan Tree, ये किसने लिखी है? Dilip Chitre ने लिखी है। ये पोम बेसिकली किस बारे में है कि जब Dilip Chitre एक स्मॉल बॉय थे, छोटे बॉय थे, और ये लोग बड़ौदा गुजरात में रहते थे, तो इनके घर के बाहर, इनका जो घर था वो क्या था, एक एंसेस्ट्रल हाउस था, इनका पुश्तैनी घर था। उनके घर के बाहर एक छोटा सा यार्ड, एक छोटा सा गार्डन था जहाँ बहुत सारे अलग-अलग पेड़ थे, जिसमें से एक Banyan Tree भी था। और ये पोम उसी Banyan Tree के कटिंग के बारे में कि कैसे पोएट के फादर ने वो Banyan Tree और दूसरे ट्रीज जो उनके गार्डन में खड़े हुए थे यानी उगे हुए थे शायद पिछले 200 सालों से, उनको कटवा दिया। और पोएट को इन सब चीज़ों का बहुत बुरा लगा क्योंकि उनको लगता है कि ये उनके लिए एक बहुत बड़ा लॉस है। They were living in Baroda and there were many trees around their houses belonging to his father. तो ये लोग कहाँ रहते थे? बड़ौदा में, और इनके घर के बाहर Banyan Tree के अलावा बहुत सारे दूसरे भी पेड़ थे जो इनके फादर के थे, पोएट के फादर के। There lived tenants in those houses. तो ऐसा था कि ये लोग एक हिल, एक पहाड़ी पे रहते थे। यहाँ बीच में पोएट के फादर का घर था और साइड में छोटे-छोटे बहुत सारे घर थे जिसमें पोएट के फादर के टेनेंट्स यानी किराएदार रहते थे, और बहुत सारा यहाँ पे पेड़ और Banyan Tree वगैरह थे। One day his father asked the tenants to vacate the houses. एक दिन पोएट के फादर ने सारे टेनेंट्स यानी किराएदारों को कहा कि मेरे घर को वोके-, वेकेट कर दो यानी खाली कर दो, मुझे अब और किराए पे घर नहीं देना। His grandmother used to say that trees are sacred and felling them is a crime. तो ऐसा क्यों बोला पोएट के फादर ने? क्योंकि वो ये सब घर उन्होंने तोड़वा दिए जब किराएदारों ने खाली किए, और पेड़ उनको सारे कटवाने थे क्योंकि माइट भी उनको ये लैंड बेचना था। लेकिन पोएट की जो ग्रैंड मदर दादी थी वो कहती थी कि पेड़ों को काटना एक क्राइम है यानी गुनाह है, क्योंकि जो पेड़ हैं वो सेक्रेड है यानी होली होते हैं, पवित्र, पूजनीय होते हैं। पुराने हिंदू माइथोलॉजी में लोग पेड़ों की पूजा करते थे, आज भी हम लोग तुलसी की, नीम की पूजा करते हैं।
The boy remembered her words. और जो बॉय यानी खुद Dilip Chitre थे वो आज भी अपने दादी के इन शब्दों को याद करते हैं। Later his father employed workers to cut down the trees like Shioga, Odumbar, Neem etcetera. और बाद में जब पहले जब उन्होंने घर खाली करवा दिया तो बाद में उनके फादर ने वर्कर्स और लेबरर्स को बुलवाया कि भाई आओ और जितने पेड़ हैं मेरे घर के बाहर गार्डन में सब काट दो। जैसे कि कौन कौन से पेड़ थे, शियोगा ट्री था, ओडम्बर ट्री था, नीम के पेड़ थे, Banyan Tree, सबको काटने के ऑर्डर दे दिए। But there stood an old gigantic banyan tree. It occupied a lot of space with its number of aerial roots. सारे पेड़ कट गए लेकिन सिर्फ एक Banyan Tree खड़ा रहा और उस और वो बहुत जाइजेंटिक था, काफ़ी बड़ा था, 200 साल पुराना था और वो कट होने में प्रॉब्लम दे रहा था। क्यों? क्योंकि उसने बहुत सारी स्पेस घेर रखी थी, बहुत बड़ा पेड़ था और उसके बहुत सारे एरियल रूट्स भी थे। अब रूट्स क्या होती हैं? रूट्स होती हैं जड़ें। जैसे पेड़ की जड़ें रूट्स ज़मीन के अंदर होती हैं, अंडर द ग्राउंड, वैसे Banyan Tree की कुछ under the roots, under the ground roots तो होती हैं जो कि मीलों तक फैली रहती हैं, लेकिन उनकी कुछ एरियल रूट्स भी होती हैं जो इस तरीके से होती हैं, ऊपर से हैंग होती है, इसे लटकती है और ज़मीन तक टच करती हैं। तो इस पेड़ को काटना भाई बहुत मुश्किल आ रही थी। Its roots were very deep. इसकी जो जड़ें थी अंडर द ग्राउंड वो बहुत डीप, बहुत मीलों तक फैली हुई थी। The banyan tree was 3 times taller than their house. उनके घर से 3 गुना बड़ा था Banyan Tree. His father felt that the tree was a problem and at last he ordered the workers to remove it. उनके फादर को लगा कि पेड़ बहुत प्रॉब्लम दे रहा है, बहुत जगह घेर के बैठा है, और फाइनली उन्होंने ऑर्डर दे दिया कि भाई कुछ भी करो, कैसे भी करो, इस पेड़ को कट कर दो। First the workers cut down the aerial roots and then the branches. Birds and insects left the tree. तो शुरुआत कैसे करी इस पेड़ों को, इस पेड़ को काटने की? तो वर्कर्स ने सबसे पहले जो एरियल रूट्स, जो, अ, रूट्स हैंग हो रहे थे उनको कट करना स्टार्ट किया। लगभग 7 दिन तक एरियल रूट्स कट के पूरे हुए। जैसे ही इस पेड़ में रहने वाले जीव जंतु, इंसेक्ट्स, पेड़ पक्ष, पेड़ के पक्षियों को, बर्ड्स को पता चला कि भाई पेड़ कट रहा है, तो उन बेचारों का घर छूट गया क्योंकि उन्होंने पेड़ छोड़ दिया। ये बड़ा सा पेड़ बहुत सारे जीव जंतुओं के लिए घर भी था। It took 7 days for 50 people to fell only the branches. तो सिर्फ एरियल रूट्स और ब्रांचेस को काटने के लिए 50 आदमी लगे और 7 दिन तक कटती रही। Later the worker starting started cutting the trunk. और फिर लेटर बाद में जब ये एरियल रूट सब कट गई तो फिर वर्कर्स ने इसका जो ट्रंक है, ये जो तना है इतना मोटा, इसको काटना स्टार्ट किया। The rings in the trunk revealed its age, which was 200 years old. Now the tree was mercilessly chopped. तो कहा जाता है कि जब आप पेड़ को काट दो, ये जो तना है इसको काट दो, बीच में से दो पार्ट्स में कर दो, तो कुछ इस तरीके का होता है।
ऐसे रिंग्स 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 ऐसे दिखती है। तो कहा जाता है कि एक पेड़ की अगर एज या उसकी उम्र पता करनी हो तो आप उसकी रिंग्स देखो। तो जब ये पेड़ कटा तो पता चला कि ये 200 साल, 200 इयर्स पुराना ये ट्री था। सोचो उसने कितनी जनरेशन पीढ़ियों को देखा हुआ था। और फाइनली बहुत बेरहमी से इस पेड़ को कटवा दिया गया, यानी चॉप करवा दिया पोएट के फादर ने। The poet with his family moved from Baroda to Bombay where there are no trees. अब पोएट ने किराएदारों से घर खाली करा दिया, पूरे पेड़ कटवा दिए, घर तोड़वा दिया। अब वो लोग बड़ौदा से कहाँ शिफ्ट होके चले गए? बॉम्बे शिफ्ट होके चले गए। और एक ऐसी जगह शिफ्ट होके चले गए जहाँ पे एक भी पेड़ नहीं था, क्योंकि बॉम्बे एक ऐसी जगह है जहाँ पे पेड़ नहीं होते, वहाँ पे बड़ी-बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं। The memory of the banyan tree in his own garden was fresh in his dreams. तो भले वो लोग बॉम्बे चले गए, लेकिन Dilip Chitre जो हमारे पोएट हैं, उनके माइंड में कहीं ना कहीं ये Banyan Tree मतलब अभी भी इमेजिनेटिव माइंड में था और ग्रो हो रहा था और कह रहा था, सवाल पूछ रहा था पोएट से कहीं ना कहीं कि मैंने तुम्हें इतने सालों तक छाया दी, शेड दी, तुमने मुझे कटवा दिया, मेरे अंदर रहने वाले सारे इंसेक्ट्स एंड बर्ड्स का घर छीन लिया। Though the banyan tree had no place to send its aerial roots. तो Banyan Tree उनके इमेजिनेशन में सवाल कर रहा है कि मैं अपने एरियल रूट्स यानी मैं अपनी जड़ों को कहाँ फैलाऊं, अब तुमने तो मुझे काट दिया। तो इन कुछ लाइन से पोएट हमें ये समझाना चाहते हैं, मैसेज देना चाहते हैं कि ह्यूमंस का एक बहुत क्लोज रिलेशन है नेचर, इस कुदरत से, और पेड़ों को काट काट के इंसान खुद अपने हाथों से ये रिलेशनशिप नेचर से जो है उनका, उसको रूइन कर रहे हैं यानी बर्बाद कर रहे हैं। So this was all about the summary and now let's discuss the question and answers. Question 1. Identify the lines that reveal the critical tone of the poet towards the felling of the tree. तो क्रिटिकल का मीनिंग क्या होता है? सीरियस, और फेलिंग का मतलब होता है चॉप करना यानी काटना। तो हमें पूछा गया है क्वेश्चन में कि आपको पोएम में से कुछ लाइंस आइडेंटिफाई करनी है यानी पहचाननी है जिससे ये पता चलता है कि पोएट बहुत ज़्यादा सीरियस टोन में वो लाइनें लिख रहे हैं और बता रहे हैं कि कैसे वो पेड़ कटा। So the answer is Dilip Chitre's poem contains various lines that show the felling of the banyan tree, such as, तो Dilip Chitre की जो पोम है उसमें कई ऐसी लाइनें हैं जिसमें काफ़ी सीरियस टोन दिखाई दे रही है हमारे पोएट की कि कैसे वो बहुत सीरियस हैं कि भाई पेड़ कट रहे हैं। और वो लाइन कौन सी है? वो लाइंस हैं, सबसे पहले तो ये है, its scraggy aerial roots fell to the ground. तो जो एरियल रूट्स थे पतले, थिन एंड रफ, स्क्रैजी मतलब thin and rough, aerial roots थे वो इतने लंबे थे कि वो ज़मीन तक टच कर रहे थे। Sawing them off for 7 days and the heap was huge. और फिर इन एरियल रूट्स को सॉ, यानी कि जो सॉ एक टूल होता है, इस तरीके से उसको आरी से काट काट के 7 दिनों तक सारी ब्रांचेस को और रूट्स को काटा, जिसकी वजह से एक हीप यानी ढेरी बन गई थी। सात दिन लग गए, यानी इतना बड़ा ट्री था वो। Fifty man with axes chopped and chopped. फिर जो ट्रंक, जो तना था पेड़ का, उसको काटने के लिए फिफ्टी आदमी लगे जो कुल्हाड़ियों से यानी एक्सेस से कंटिन्यूसली पेड़ को चॉप एंड चॉप कर रहे थे। Insects and birds began to leave the tree. अब ये जो Banyan Tree था ये एक हैबिटेट यानी घर रहने की जगह थी बहुत सारे इंसेक्ट्स, जीव जंतुओं के लिए और बर्ड्स यानी पक्षियों के लिए। और जैसे उन्हें पता चला कि पेड़ कटने वाला है, उन्होंने पेड़ छोड़ना स्टार्ट कर दिया, यानी उनका घर उनसे छिन गया। तो ये कुछ सीरियस लाइंस है जो पोएट ने यूज़ किए हैं ये बताने के लिए कि भाई इतना पुराना पेड़ कट रहा है। Okay, next, identify the words that help you understand the nature of the poet's father. तो अब आप कुछ वर्ड्स हमारी पोम में से आइडेंटिफाई करिए और ढूंढ के निकालिए जिससे आपको पोएट के जो फादर हैं उनके नेचर के बारे में पता चलता है कि वो कैसे व्यक्ति थे। Answer, the poem provides us several instances that tell us about the nature of the poet's father. तो पोम में ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जो हमें बताते हैं कि पोएट के फादर का नेचर कैसा था। The father was a practical man who removed all the trees from the land as they were shifting. तो उनके फादर कहीं ना कहीं बहुत प्रैक्टिकल मैन थे, इमोशनल नहीं थे। क्यों उन्हें? क्योंकि उन्हें पता था कि हम लोग शिफ्ट कर रहे हैं, बड़ौदा से बॉम्बे जा रहे हैं, ये जगह किसी काम की नहीं, तो पेड़ वेड़ कटवा के ये लैंड को सेल कर दो। इसलिए उन्होंने बेरहमी से बिना किसी इमोशन के सारे पेड़ कटवा दिए। Certain words that can capture this side of the father are. अब जो कुछ वर्ड्स हैं जो फादर के नेचर के बारे में बताते हैं वो क्या वर्ड्स हैं? The structures were demolished. Structures यानी जिन घरों में किराएदार रहते थे उन सब घरों को उन्होंने डिमोलिश करा दिया, यानी डिस्ट्रॉय, तोड़वा दिया। But he massacred them all. दादी उनकी बोलती थी, यानी पोएट के फादर की जो मम्मी थी, यानी पोएट की दादी, वो कहती थी कि भाई ये क्राइम है, ये गुनाह है पेड़ काटना, क्योंकि पेड़ पवित्र हैं, पूजनीय है, उनकी पूजा होती है। लेकिन फिर भी उन्होंने वायलेंटली, बुरी तरह बेरहमी से सारे पेड़ों को कटवा दिया, किल कर दिया। My father ordered it to be removed. Banyan tree cut भी नहीं रहा था, फिर भी उनके फादर ने ऑर्डर दिया सारे वर्कर्स को कि भाई रिमूव कर दो। तो ये कुछ लाइनों से पता चलता है कि वो काफ़ी प्रैक्टिकल थे और कोई इमोशनल फीलिंग उनके अंदर नहीं थी। Next, trees are sacred, my grandmother used to say. What does the poet imply by this line? तो पोएट की ग्रैंड मदर कहती थी कि जो पेड़ हैं वो सेक्रेड होते हैं, यानी होली, पवित्र होते हैं। तो इस लाइन को लिख के बता के पोएट क्या दर्शाना चाहते हैं इस पोम के थ्रू? तो according to Indian mythology some trees are considered sacred. हिंदुस्तानी माइथोलॉजी यानी पौराणिक कथाओं के हिसाब से कुछ पेड़ जो हैं वो पवित्र माने गए हैं।
There have been many beliefs about neem tree. तो बहुत जैसे नीम का पेड़ हो गया, बैनियन का हो गया, शियोगा, तुलसी, ओडम्पर, ये अलग-अलग पेड़ों के बारे में इस तरीके की बहुत सारी बिलीफ्स हैं, यानी मान्यता है कि ये सारे पेड़ क्या हैं, होली यानी पवित्र हैं। The banyan tree is the most sacred of these and removing of a banyan tree is considered to be a sin as it was, it was supposed to be worshipped in the holy scriptures. तो जो holy scriptures, जो ग्रंथ की पवित्र किताबें, किताबें थी, उसमें बताया गया कि जो बैनियन का ट्री है वो सबसे ज़्यादा पवित्र है, क्योंकि उसको, उसको क्या करा जाता था, वर्शिप, उसकी पूजा करी जाती थी। और इस पेड़ को कटवाना बहुत बड़ा सिन है, यानी बहुत बड़ा पाप है। Okay, next, no trees except the one which grows and seethes in one's dreams. Why is the phrase grows and seethes used? तो ये जो लाइन है ये आपकी पोम की लाइन है। तो पोएट बोल रहे हैं कि जो फ्रेज है जिसमें ग्रोज एंड सीदेज लिखा है, ये क्यों यूज़ करा गया है हमारी पोम में। सीदेज का मतलब क्या होता है, जो बहुत क्विकली चीज़ ग्रो कर रही है और बढ़ रही है। Okay, answer, when the poet shifts to Baroda, he sees a banyan tree. Uh, he sees a banyan tree that takes him back to the memory of that, uh, of the tree that his father has chopped while shifting. तो जब पोएट बॉम्बे शिफ्ट हो जाते हैं तो उनको वो याद आता है, वो सारी मेमोरी यादें आती हैं कि किस तरीके से Banyan Tree उनके फादर ने चॉप कर दी थी, यानी काट दी थी, क्योंकि उनको शिफ्ट करना था। कहाँ शिफ्ट करना था? पहले बड़ौदा रहते थे, फिर बाद में Bombay. The memory of the tree grows strongly in his dreams and affects him. अब ये जो बुरी तरीके से उनके फादर ने ट्री को काटा है, ये मेमोरी इनके दिमाग में बढ़ रही है, ग्रो होती जा रही है और उनको बहुत उनके सपनों में आ रहा है जैसे वो पेड़, और उनको अफेक्ट कर रहा है कि क्यों पोएट को लग रहा है कि कहीं ना कहीं बहुत बड़ा लॉस हो गया, हमें, हमें बहुत बड़ा लॉस हो गया। The poet uses the term grows and seethes that the tree grows and grows up with pain in his mind. तो ग्रो करना और क्विकली ग्रो करना, यानी सीधेस का मतलब यह है कि वो Banyan Tree तो कट गया था, लेकिन कहीं ना कहीं बॉम्बे शिफ्ट होने के बाद पोएट के माइंड में, पोएट के इमेजिनेशन में वो ट्री अब भी जिंदा था और ग्रो हो रहा था, और पोएट से सवाल कर रहा था कि अब मैं अपनी जड़ें कहाँ फैलाऊं, मैं कहाँ जाऊँ, तुमने मुझे काट दिया, मैंने तो तुम्हें कितना शेड दिया, तुम्हारे लिए, तुम्हारे लिए फल और कितना अच्छे अच्छे तुम्हें फूल दिए मैंने, लेकिन तुमने क्या किया, मुझे काट दिया। Next question, how does the banyan tree stand out as different from other trees? ये जो Banyan Tree है वो दूसरे पेड़ों से अलग हटके कैसे खड़ा होता है, यानी कैसे हमको दूसरे पेड़ों से बिल्कुल अलग दिखाई पड़ता है। What details of the tree does the poet highlight in the poem? तो इस Banyan Tree के बारे में ऐसी कौन सी डिटेल्स हैं जो पोएट ने पूरी पोम में हाईलाइट करके यानी अलग से आपको बताई है।
The banyan tree is beautiful in existence. Banyan tree दिखने में बहुत ज़्यादा सुंदर और बड़ा होता है। The rings on the tree tells about the age of the tree which is about 200 years. तो जो Banyan Tree के पे जो रिंग्स होती हैं, इस तरीके से जो मैंने आपको बताई थी कि ये जो रिंग्स होती हैं एक ट्री की एज बताता है। और जब इस पोम में Banyan Tree को काटा गया तो पता चला कि वो कितने साल पुराना है, 200 इयर्स पुराना ट्री है। According to ancient mythologies, there are many stories that tell about the purity of the tree. तो इंडियन माइथोलॉजी के अकॉर्डिंग और पुराने ज़माने की पौराणिक कथाओं के हिसाब से बताया जाता है कि ये जो पेड़ है, बड़ी कहानियाँ हैं, बताया जाता है कि जो पेड़ है ये बहुत प्योर है, बहुत ही पवित्र पेड़ है, पूजा करी जाती है इसकी। The reference of the banyan tree is also present in the Bhagavad Gita, where Krishna said, Of all the tree, I am the banyan tree. और Banyan Tree का जो जिक्र है वो भगवत गीता किताब में भी हुआ है, क्योंकि कृष्ण भगवान ने, लॉर्ड कृष्णा हैज सेड, उन्होंने कहा था कि सारे पेड़ों में से अगर मुझे पेड़ बनने को मिले तो मैं बैनियन का पेड़ बनूंगा, इसलिए Banyan पेड़ की पूजा करी जाती है। Okay, next, what does the reference to raw mythology imply? तो पोम में ये फ्रेज आया है रॉ माइथोलॉजी, इसका क्या इम्प्लीकेशन है, इसका क्या मतलब है? तो माइथोलॉजी मतलब पुरानी कथाएं, एंशिएंट ज़माने की पूरी पौराणिक कथाएं जिसमें अलग-अलग चीज़ें बताई गई हैं जिनको शायद आज तक हम जिन पे बिलीव कर रहे हैं। The banyan tree is mythologically and poet's grandmother calls it sacred. तो बोला जाता है कि जो Banyan Tree है माइथोलॉजी के हिसाब से यानी पौराणिक कथाओं के हिसाब से बहुत ज़्यादा सेक्रेड यानी पवित्र है। यहाँ तक कि पोएट की जो ग्रैंड मदर है, दादी माँ, वो भी यही बात बोलती है। When the banyan tree is cut down according to the poet's father's order, a mystery is disclosed, disclosed. तो जिस तरीके से पोएट के फादर ने ऑर्डर दिया था कि काट दो पूरा Banyan Tree, उस हिसाब से एक मिस्ट्री, एक रहस्य हमारे सामने आया Banyan Tree के कटने के बाद। The aerial roots of the banyan tree were brought down and had a 50 feet circumference. जो एरियल रूट्स यानी हवा में लटकने वाली जो जड़ें थी Banyan Tree की, वो आ, मतलब उसको वो बिल्कुल ज़मीन तक टच हो रही थी, इतनी लंबी और पुरानी थी। और उसका जो सर्कमफ्रेंस था यानी जो पूरे पेड़ के तने का जो पेरीमीटर था वो अराउंड 50 फीट था। It is an age old tree containing all the knowledge knotted inside it. तो क्या मिस्ट्री सामने है कि ये एक बहुत ही पुराना 200 साल पुराना पेड़ है जिसमें बहुत सारा नॉलेज छुपा हुआ है, कहीं ना कहीं गुत्थी बनी हुई है नॉलेज की इस पेड़ के अंदर, क्योंकि ये 200 साल पुराना पेड़ है, इसने अपने साथ पीढ़ियाँ देखी हैं अपने सामने, 200 साल पुराना, कई जनरेशन इसने अपने सामने आके जाते हुए देखी, लेकिन पेड़ वहीं का वहीं था।
When it is cut down the poet feels that the mythology is revealed. तो जब ये पेड़ कट हुआ तो पोएट को ऐसा लगता है कि जो पौराणिक कथा है वो सामने रिवील होके आई, यानी हमारे सामने दर, दर्शा, दर्श, मतलब दर्श, दर्शा के हमारे सामने बात बताई गई कि भाई वाकई एक आपने सेक्रेड ट्री, पूजनीय पेड़ को आपने काट दिया। Next, whose roots lay deeper than our lives, what aspect of human behaviour does this line reflect? तो ये जो लाइन है ये आपकी पोम की लाइन है। तो बोल रहे हैं कि इस पोम की लाइन को पढ़ के जो ह्यूमन बिहेवियर है, जो इंसानों का बिहेवियर होता है, वो क्या बताता है, ये लाइन क्या बताती है इंसानों के बिहेवियर के बारे में। आंसर है a banyan tree lives through generations. जो Banyan Tree है, ये Banyan Tree 200 साल था और कोई भी Banyan Tree 200 साल से ऊपर जी सकता है और वो कई जनरेशन यानी पीढ़ियों को अपने सामने आते और जाते देखता है। The life span of a banyan tree is usually 200 years, years, 200 long years. तो जो पूरी लाइफ स्पैन है यानी पूरी, अ, अ, जीवन का जो समय है एक Banyan Tree का, वो 200 लंबे साल है। Compared to the 80 years that a man lives, a banyan tree outgrows him to experience generational changes. अब Banyan Tree की लाइफ स्पैन 200 साल से ज़्यादा है, लेकिन अगर एक इंसान की बात करें तो इंसान सिर्फ कितने साल जीता है? मैक्सिमम 80 साल, ठीक। तो एक Banyan Tree जिसमें 200 साल से ज़्यादा का जनरेशन नॉलेज उसके अंदर छुपा हुआ है, वो पूरा एक्सपीरियंस और नॉलेज अकेले ही किसको दे सकता है? एक 80 साल के इंसान को, जो कि उससे ज़्यादा जीने भी नहीं वाला है। The tree have seen generations to grow old along with time. और बीतते वक्त, बीतते समय के साथ ये पेड़ ओल्ड यानी बूढ़ा होता चला गया, जिसकी वजह से इसके अंदर बहुत सारा एक्सपीरियंस और नॉलेज छुपा हुआ है जो एक 80 साल के इंसान को मिल सकता है 200 साल के Banyan Tree से। Okay, next, comment on the contemporary concern that the poem echoes. Contemporary concern, concern यानी फिक्र और कंटेम्प्रेरी यानी अभी प्रेजेंट टाइम में जो सिचुएशन हमारे सामने आ रही है कि लोग पेड़ काट रहे हैं, प्रॉपर्टी बना रहे हैं और घर बना रहे हैं, फैक्ट्री बना रहे हैं और पेड़ काट रहे हैं। तो ये जो कंसर्न, ये जो फिक्र है पेड़ काटने की इस वक्त, ये पोम में जो भी बातें कही गई हैं तो पोम चीख चीख के क्या बोल रही है और क्या बातें हमारे कानों तक गूंज के आ रही हैं, एको हो रही हैं कि भाई अब फिक्र का वक्त है, अभी प्रॉब्लम है, पेड़ लोग काट रहे हैं। तो पोम इस पे क्या बताना चाहती है, हमें इसको कमेंट करके हमें अपने व्यूज़ बताने हैं। तो poet is concerned about the speed with which the traditions are changing and are affected by modern cultures. तो पोएट बहुत ज़्यादा फिक्र कर रहे हैं कि कितनी स्पीड से जो हमारे पुराने ट्रेडिशंस हैं, जो हमारी पुरानी मान्यताएं हैं, वो बदल रही हैं और अफेक्ट हो रही हैं, यानी उनको फ़र्क पड़ रहा है आज के मॉडर्न कल्चर की वजह से।
यंग जनरेशन मॉडर्न कल्चर्स को अपना रही है और पुराने अपने ट्रेडिशंस को भूलती चली जा रही है, जिसमें ये भी बात कही जाती है कि भाई पेड़ सेक्रेट है, उनको मत काटो, पवित्र होते हैं। The values attached to trees in earlier times is not of concern to people living in modern society. तो जो लोग आज के ज़माने में मॉडर्न सोसाइटी में जी रहे हैं उनको कोई मतलब नहीं है उन वैल्यूज़ से जो किससे जुड़ी हुई हैं, पेड़ों से जुड़ी हुई हैं। और जो पुराने ज़माने में लोग पेड़ों की पूजा करते थे, तुलसी पे दिया लगाते थे, पेड़ों को, पेड़ों की तुलसी विवाह कराते थे, शादी भी कराते थे पेड़ों की, तो ये जो ट्रेडिशंस हैं उन, उन, इन ट्रेडिशन से कोई मतलब, कोई लेना देना नहीं है उन लोगों का जो आज मॉडर्न सोसाइटी में जी रहे हैं। The poet wonders at the change our society is undergoing and has written the poem on it. तो पोएट बहुत वंडर करते हैं, बहुत हैरान होते हैं कि हमारी सोसाइटी में कितनी तेज़ी से ये बदलाव आ रहा है और मॉडर्न जनरेशन के जो बच्चे हैं, जो लोग हैं, अपनी पुरानी वैल्यूज़ को भूलते चले जा रहे हैं। और इसी वजह से उन्होंने ये पोम जो है लिखी है ताकि हमें वो अवेयर कर पाएँ कि इट्स हाई टाइम, अब भी देर नहीं हुई है, आँखें खोलो और जागो, पेड़ मत काटो, नेचर से अपने रिलेशनशिप को बर्बाद मत करो। Okay, so here we come to the end of this session. I hope आपको summary and question and answers बहुत अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, जो वहाँ ना मिले तो आप वेबसाइट पर जाइए which is magnet brains dot com. And जैसे ही आप वेबसाइट पर जाएंगे इस तरीके का एक पेज आपके सामने आएगा जहाँ पे वोवन वर्ड्स का ही ऑप्शन गिवन है। अगर आपको उसके वीडियोस देखने हैं तो उस पर क्लिक करिए एंड जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरे लिस्ट ऑफ वीडियोस आपके सामने आ जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल आपको सिलेबस ओवरव्यू का वीडियो देखना है तो उस पर क्लिक करिए एंड जैसे ही आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। And do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel, क्योंकि Magnet Brains free of cost quality education आपके घर तक पहुंचा रहा है। तब तक के लिए bye bye and take care.